स्वागत है आप सब का मौंक एंड परमाणू पर आज इस कॉंसेप्ट पर हम बात करने वाले हैं वो है थर्मो डैनेमिक से आज इस पर बात करेंगे लेकिन इन दोनों में डिफ्रेंस क्या है आज इस पर बात करेंगे वी ओल माइट नॉटिस एफट यह वेन वी स्टेड थर्मो डैनेमिक से देल विट गॉड़ दन इंटनल एनरजी हीट एक्सेक्टरा एंड यूजली देयर आर समसाइं कर्वेंशन जो कि हम यूज करते हैं वाग दन को दिनोट करने के लिए कभी वाग दन पोजिटीव होता ह तो वाग दन सिस्टम पर अगर होगा तो वो हमेशा पोजिटीव लिखा जाता है जबकि वाग दन बाई सिस्टम होगा तब हमेशा नेगटिव लिखा जाता है ये कोंसेट है केमेस्टी में लेकिन फिजिक्स में इसकाल जस्ट अपोजिट है जब हम फिजिक्स के अंदर work done by the system देखते हैं तो वो हमेशा positive होता है जब कि work done on the system देखते हैं तो वो हमेशा negative होता है Why is it so? ये ऐसा क्यों हो रहा है? The reason behind this is that in chemistry, our main focus is on internal energy. If internal energy decreases, it means energy released from the system. इसका मतलब होगा, system ने energy consume करी और कुछ work done produce किया. It implies work done by the system तो यहां वो situation आती है कि हम बोल सकते हैं कि work done by the system और हमें यह simply पता है कि जब भी किसी system से energy release होती है, heat release होती है तो वहां उसका जो sign होता है, वो negative होता है. तो इसलिए इस situation के अंदर work done by the system नेगटिव लिखा जाता है. उसी तरह जब भी internal energy increase होती है, तो उस समय heat add की जाती है system के अंदर और heat does some work on the system और हमें पता है जब भी heat absorb होती है किसी भी system के अंदर तो वहां उसका sign positive होता है, तो इसलिए इस situation को हम बोलते हैं work done on the system क्योंकि heat दे कर system पर काम किया जा रहा है, तो इसलिए इस situation के अंदर जो work done होगा वो positive लिखा जाएगा क्योंकि heat is added and जो sign है heat का, वो positive है, but in physics our main focus is on work done, ना कि internal energy, in physics we have nothing to do with internal energy because we can use work done to operate refrigerators and heat pumps, तो वहां पर जो work done है, physically use किया जा सकता है किसी दूसरे काम में, जबकि internal energy को हम वहां use नहीं कर सकते, क्योंकि जो physics है वो physical phenomena के साथ यूज होते हैं ना कि chemical phenomena के साथ, तो physical phenomena में work done जदा important है ना कि internal energy so physics के अंदर जब system heat absorb करके work done produce करता है, तो कहा जाता है कि work done by the system और उसका sign हम लेते हैं positive, क्योंकि वहां से हमें work done मिला है, उस work को हम positively use कर सकते हैं किसी भी दूसरी जगे तो इसी तरह जब work done system के ऊपर होता है और वहां हम heat reduce करते हैं, heat को transfer करते हैं किसी दूसरी जगे तो उस condition में बोला जाता है कि work done जो है वो system के ऊपर किया गया है और जब भी system के ऊपर work done होता है या फिर work done on the system होता है तो वहां पर लिखा जाता है उसको negative अगर इस सब को हम और भी असान करना चाहें तो इसका एक simple सा रास्ता यह है जब भी किसी system के अंदर heat absorb होती है तो वहां पर positive sign लिखा जाता है चाहे वो physics हो चाहे वो chemistry हो और इसका opposite जब भी किसी system से heat release होती है तो वहां पर उसका sign negative लिखा जाता है चाहे work done वो physics में हो या फिर chemistry में हो तो यह सब simple इस formula या इस concept पर based है So at last for more such videos do subscribe and stay tuned at Wonk and Pramana